हम डिस्कस करने वाले हैं फ्लो थ्रू ओपन चैनल। हम जो फ्लो हो रहा था पाइप के थ्रू वो कर चुके हैं। अब ओपन चैनल जो होता है उसके अकॉर्डिंग हमारे पास 80 प्रीवियस के क्वेश्चन है 80, जो कि हम आपके लिए इस वीडियो में लेके आए हैं। तो अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if the crest length is equal to the width of the channel. जो क्रेस्ट जो शिखर होता है उसकी लेंथ जो होती है वो किसके बराबर होती है, जो विड्थ होती है, चौड़ाई जो होती है चैनल की, देन इट इज कॉल्ड, उसको हम क्या बोलते हैं, कौन सा हम उसको वियर बांध बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, हमारा इसको इसमें जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, निरुद्ध बांध, यानी कि सप्रेस्ड बांध जो होता है वही हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, for which of the following tunnel losses is Manning Rugosity coefficient used in the calculation of head losses. कौन सा हम करते हैं, तो ऑप्शन सी फ्रिक्शन लॉस जो होता है वही हम कंसीडर करते हैं कैलकुलेशन के लिए। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the notch angle for maximum discharge over a triangular notch is. Notch angle जो होता है मैक्सिमम डिस्चार्ज के लिए किसके ऊपर, जो हमारे पास ट्रायंगुलर नोच जो होती है उसके ऊपर के लिए, तो उसके ऊपर 90 डिग्री का एंगल जो होता है वो बनता है। ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following is not dimensionless number. इन चारों में से कौन सा डिमेंशनलेस नंबर नहीं है, हमें ये बताना है कौन सा डिमेंशनलेस नहीं है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जो कॉफिशिएंट, अ, मीनिंग होता है वही नहीं होता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इट मीन्स कि डिमेंशनलेस नहीं है, इसकी कुछ ना कुछ डिमेंशन जो है वो होती होगी, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी सभी जो है ये, अ, डिमेंशनलेस है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a rectangular channel will be most economic. Rectangular channel जो है उसको हम क्या बोल सकते हैं, होगा मोस्ट इकोनॉमिक होगा जब फ्लो डेप्थ जो होती है बॉटम की वो क्या होगी। तो फ्लो डेप्थ जो होती है वो क्या होती है, one ratio two. Option A हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, वन रेशो टू इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in open channel flow, open channel flow में देखिए the ratio of better area to the wetter perimeter of a cross section. जो रेशियो होता है बेटर, बेटर एरिया जो होता है एंड बेटर पेरीमीटर का ऑफ क्रॉस सेक्शन का ओपन चैनल में वो क्या होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम हाइड्रोलिक रेडियस बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, J B Francis discover that each and contraction reduce the crest length by, कितने परसेंट लेंथ जो होती है वो डिक्रीज करता है, तो लेंथ जो डिक्रीज करता है जीरो पॉइंट वन एच डिक्रीज करता है। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, according to the shape of opening the notches is classified. According to shape जो होती है ओपनिंग की, उसके अकॉर्डिंग जो नॉचेस होती है उसको कितने पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, तो उसको हमने ट्रायंगुलर नॉच में डिवाइड किया हुआ है, क्लासीफाइड किया हुआ है। सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if the bed slope of channel does not change along the length it is called. Bed slope जो होता है तो हम उसको क्या बोलते हैं, यहाँ पर ऑप्शन थोड़े नीचे हो गए हैं, तो उसको हम प्रिज्मेटिक चैनल बोलते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर बन जाएगा।
अगला देखते हैं critical depth is that depth of flow water at which the specific energy जो होती है वो क्या होती है। स्पेसिफिक एनर्जी जो होती है वो क्या होती है, मिनिमम मैक्सिमम, तो वो होती है मिनिमम। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस बार जो पीडीएफ बनी है वो उतनी अच्छी नहीं बनी है, इसलिए आपको थोड़ी बहुत दिक्कत देखने को मिल रही है। जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन सी और डी जो है वो नीचे चला गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो flow in open channel is said to be laminar, तो Reynolds number is less than. देखिए ये क्वेश्चन जो होता है कंफ्यूजिंग क्वेश्चन होते हैं, तो यहाँ पर ज़्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ओपन चैनल के लिए क्या क्या होता है जब हमारा लैमिनार फ्लो हो, टर्बुलेंट हो, तो ये मैंने वहाँ पर बताई थी कंडीशन। तो यहाँ पे देखिए ओपन चैनल में हमारा फ्लो लैमिनार के लिए पाँच सौ होता है और दो हज़ार से ज़्यादा जो होता है वो टर्बुलेंट के लिए होता है। तो लैमिनार के लिए पूछा गया तो हमारा आंसर बी हो जाएगा। दो हज़ार से ज़्यादा किसके लिए होता है, तो वो उसके लिए होता है टर्बुलेंट के लिए। और दोनों के बीच में हो तो किसके लिए क्या बनता है, ट्रांजिशनल बनता है। ये क्वेश्चन भी आपको आगे देखने को मिलेगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in the analysis of open channel flow usually if the Froude number is less than one the flow is term as. Flow को हम तब क्या कहते हैं अगर हमारा जो रेनॉल्ड नंबर होता है, सॉरी फ्राउड नंबर जो होता है वो एक से कम हो उस केसेस में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सब क्रिटिकल फ्लो बोलते हैं। लेस देन वन होगा, कहाँ पे दिया गया है सब क्रिटिकल, यस ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। सुपर क्रिटिकल के तो ग्रेटर देन वन हो जाएगा, क्रिटिकल के लिए इक्वल टू वन होगा। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताई थी कि क्या क्या किसके लिए हो सकता है, तो इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है कि किसके लिए क्या हो सकता है। अगर इन केस अगर आपसे ये पूछा जाए कि फ्राउड नंबर ग्रेटर देन वन है तो वो होता तो सुपर क्रिटिकल है, लेकिन वो टर्बुलेंट की कैटेगरी में आएगा, टर्बुलेंट फ्लो कहलाएगा। अगर लेस देन वन है तो वो लैमिनार फ्लो कहलाएगा, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जो होती है वो रिप्रेजेंट करती है सम ऑफ, किसको रिप्रेजेंट करती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जो होती है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ये वाला। नेक्स्ट देखिए, when the Froude number is equal to one, Froude number जो है एक के बराबर है, तो ये मैंने आपको बताया यार कौन सा है, इक्वल होता है तो क्रिटिकल फ्लो होता है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बन जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, मोस्ट एफिशिएंट सेक्शन जो होता है ओपन चैनल का वो कौन सा होता है, तो मोस्ट एफिशिएंट जो सेक्शन होता है ओपन चैनल के लिए वो होता है ट्रेपेजोइडल सेक्शन। ट्रेपेजोइडल इस क्वेश्चन में हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, यहाँ पे हाइड्रोलिक जंप के लिए बोल रहा है कि देखिए five the jump is classified, कौन सा जंप होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और अगर हमारा हम्म, कौन से नंबर के लिए पूछा गया है, कौन सा नंबर है यहाँ पर, हाँ यहाँ पे नंबर के बारे में हाइड्रोलिक जंप, इसकी भी कुछ ना कुछ कंडीशन होती है कि अनडुलेटिंग होता है, ऑस्किलेटिंग होता है, स्ट्रॉन्ग जंप, स्टीडी जंप, कुछ इस तरह के जंप होते हैं, तो इसके लिए कुछ ना कुछ वैल्यू जो है वो प्रोवाइड की हुई है। तो यहाँ पर जो वैल्यू प्रोवाइड की गई है ऑस्किलेटिंग के लिए हमारे फ्राउड नंबर के अकॉर्डिंग ही क्लासीफाइड किया गया कि अगर हमारी वैल्यू पाँच होगी तो फ्राउड नंबर या फिर हाइड्रोलिक जंप वो कौन सा हाइड्रोलिक जंप कहलाएगा। तो पाँच के लिए क्या कहलाता है, साढ़े चार से जो नौ के बीच में आता है वो कौन सा आता है, एंड कुछ इस तरह की वैल्यू होती है, एक, एक से लेकर एक पॉइंट सात होती है, एक पॉइंट सात से लेकर दो पॉइंट पाँच, कुछ इस तरह की वैल्यू होती है। तो इस केस में हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, ऑस्किलेटिंग जंप हो जाएगा। ऑस्किलेटिंग जंप डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसके लिए जो वैल्यू होती है ऑस्किलेटिंग के लिए वो दो पॉइंट पाँच से लेकर फ्रॉड नंबर की वैल्यू चार पॉइंट पाँच होती है, लेकिन यहाँ पे हाइट वगैरह का कुछ पूछा गया है तो यहाँ पर हमारी वैल्यू क्या रहेगी, तीन पॉइंट वन से लेकर फाइव पॉइंट वन, ऑप्शन ये करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Weir may be also use to measure, weir जो होता है, जो बाँध होता है, हम उसको यूज़ कर सकते हैं किसको मेजर करने के लिए, तो जो डिस्चार्ज होता है रिवर में, ओपन रिवर में या फिर ओपन चैनल में, तो इसको हम यूज़ कर सकते हैं। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। उसके बाद देखिए तो most common device for measuring discharge, discharge को मेजर करने के लिए थ्रू चैनल, अब यहाँ पे थ्रू चैनल होगा तो कौन सा होता है, venturi flume, current meter, pitot tube, क्या कौन सा होता है वो, तो वो वेंचुरी फ्यूम ही होता है ओपन चैनल के लिए। एंड ये, ये तो अलग है, जो वेंचुरी मीटर होता है वो पाइप में करता है, लेकिन फ्यूम जो होता है ओपन चैनल में करता है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया भी था। अगला देखिए, rectangular channel section is most economical when the depth of flow and bottom width is in the ratio of, क्या रेशियो होता है, वन रेशियो टू। ये पहला ही क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था, पहला की दूसरा। अगला क्वेश्चन देखिए, सडन एंड टर्बुलेंट पैसेज जो होता है water from a super critical state to the sub critical state is known as, उसको हम क्या बोलते हैं, क्या हम उसको बोलते हैं, उसको हम बोलेंगे हाइड्रोलिक जंप। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, in an open channel a moving wave front which varying brings about an abrupt change in depth of the flow is known as, उसको हम क्या बोलते हैं, सर्ज बोलते हैं। सर्ज डी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर बोला कि फ्राउ नंबर जो होता है हाइड्रोलिक जंप का 6.2 है, तो हमारा जो जंप होता है वो कौन सा जंप कहलाएगा, टाइप ऑफ जंप इज, तो वो स्टीडी जंप ही कहलाएगा। स्टीडी जंप के लिए जो हमारी वैल्यू होती है 4.5 से लेकर 9 होती है स्टीडी जंप के लिए। तो हमारे पास 6.2 पूछा गया, तो 6.2 जो है वो 4.5 से लेकर 9 के बीच में ही आता है, तो इसलिए बी हमारा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि the range of Froude number for beak jump के लिए, तो ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले हमारे पास अंडुलेटर जंप आता है, फिर बीक जंप आता है, फिर ऑस्किलेटिंग जंप आता है, फिर स्टीडी जंप आता है, फिर स्ट्रॉन्ग जंप लास्ट में आता है, जिसकी वैल्यू जो होती है 9 से ज़्यादा होती है। तो अब यहाँ पे हमसे बीक जंप के बारे में पूछा गया, तो इसकी वैल्यू 1.7 से लेकर 2.5 होती है, एक पॉइंट ये हमारा आंसर ए हो जाएगा। ये बीक जंप के लिए हो गया। अब अगर आपसे जो अंडुलेटर जंप होता है उसके लिए वैल्यू ये होती है, ये किसके लिए होती है, अंडुलर जंप जो होता है। एंड 2.5 से लेकर 4.5 भी की होती है किसी के लिए, तो वो होती है ओस्किलेटिंग जंप। अब ये तो सभी को पता है कि किसके लिए होती है, स्टीडी जंप के लिए होती है, स्टीडी जंप के लिए। अब स्ट्रॉन्ग के लिए 9 से ज़्यादा होती है, ये तो देखते ही पता लग जाता है कि एक ही बचता है हमारे पास। नेक्स्ट देखिए, in case of open channel flow the critical depth जो होती है डिस्चार्ज की वो क्या होती है, ओपन चैनल फ्लो में क्रिटिकल डेप्थ जो होती है डिस्चार्ज की वो क्या होती है, तो वो होती है maximum for given specific energy के लिए, maximum for given specific energy के लिए। अगला देखिए, hydraulic jump occur when the grade changes from, hydraulic jump जो होता है आपको कब देखने को मिलता है, जब हमारा ग्रेड जो होता है चेंज होता है from steep to mild, steep to mild, option C हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, steady flow in an open channel exist when the, steady flow जो होता है आपको कब देखने को मिलता है ओपन चैनल में, तो वो हमें दिखाई देता है depth remain constant with times, depth जो होती है constant with time, option B हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए हमारे पास हाइड्रोलिक जंप आठ है तो कौन सा जंप होता है? तो मैंने आपको पीछे बताया था कि अगर जंप के अकॉर्डिंग अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो हमारा साढ़े चार से लेकर नौ जो होता है वो स्टीडी जंप में आता है। ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। फ्राउड नंबर से बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे हाइड्रोलिक जंप में मोर देन तीन, मोर देन तीन, तो हमारा तीन से ज़्यादा जो होता है वो ऑस्किलेटिंग में आता है। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। अब यहाँ पे देखिए स्ट्रॉन्ग जंप के लिए पूछा कि स्ट्रॉन्ग जंप के लिए क्या होता है। स्ट्रॉन्ग जंप जो होता है सबसे ज़्यादा होता है, तो डी हमारा करेक्ट आंसर होगा फ्राउड नंबर की वैल्यू में। अब नेक्स्ट देखिए, एक कंक्रीट या फिर masonry structure place in open channel over which the flow occur is called, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बांध बोलते हैं, जिसके ऊपर पानी जो होता है फ्लो करता है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए, the value obtained from dividing limiting value calculating the area of closed contour is called as, is known as, vorticity हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, hydraulic radius of channel is defined as the ratio of, hydraulic radius जो होता है चैनल का उसको हम डिफाइन कर सकते हैं as the ratio of area to water perimeter of the channel. Area to water perimeter जो होता है चैनल का उससे हम उसको डिफाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या बोल रहा है, which one of the following is not a dimensional parameter, non dimensional parameter. It means कि जिसका जो डिमेंशन होती है हमें ये बताना है, नॉन डिमेंशनल तो कौन होती है, वो कौन होता है जो नॉन डिमेंशनल होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, जरूरी है। तो वो होता है केजीज कोएफिशिएंट, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसका कुछ ना कुछ तो डिमेंशन होती है। अगला देखिए, in open channel flow the characteristics length commonly use in used in defining the Reynold number is, तो वो होता है हाइड्रोलिक रेडियस। इससे हम रेनॉल्ड नंबर की जो लेंथ होती है उसको डिफाइन कर सकते हैं। अगला देखिए, height of the hydraulic jump is equal to, height जो होती है हाइड्रोलिक जंप की वो किसके बराबर होती है? हाइट जो होती है किसके बराबर होती है? तो वो होती है डिफरेंस इन कंजुगेटिव डेप्थ जो होती है उसके बराबर होती है। नेक्स्ट देखिए, during the formation of hydraulic jump, formation जब हाइड्रोलिक जंप जो होता है वो बनता है तो क्या होता है, डैश क्या होता है? तो इसमें ये होता है कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। स्पेसिफिक एनर्जी डिक्रीज होती है एंड स्पेसिफिक फोर्स जो होती है वो कांस्टेंट रहती है, डी हमारा आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in in the step method. Step method जो होता है चाहे हमारे पास डायरेक्ट या फिर स्टैंडर्ड मेथड हो, कंप्यूटेशन मस्ट, कंप्यूटेशन में क्या होता है, उसमें ये होता है कि proceed upstream in sub critical flow में, ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, total number of possible G V F profile in open channel कितने होते हैं जी वी एफ में, तो बारह होते हैं, ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। तो जी वी एफ इसका क्या मीनिंग होता है, इसका मीनिंग ये होता है कि जो ग्रेजुअली वेरिड फ्लो होता है, वेरिड फ्लो जो होता है उसको ही हम जी वी एफ बोलते हैं। अगला देखिए, in open channel Kj's formula जो होता है वो क्या होता है, तो केजीज का फॉर्मूला यही होता है, ऑप्शन बी। अगला देखिए, ओपन चैनल टर्बुलेंट के लिए हमारे पास दो हज़ार से ज़्यादा ही फ्लो होता है रेनॉल्ड नंबर के लिए। अब देखिए इन ओपन चैनल लैमिनार के लिए क्या होगा, पाँच सौ से कम होता है लैमिनार के लिए।
अगला देखिए, the concept of boundary layer was first introduced by, concept of boundary layer जो फर्स्ट सबसे पहले किसने दिया था, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्रेंडल ने दिया था। यहाँ पे थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, टी एंड एल आना था उसके बाद एल, ऐसे होता है प्रेंडल, प्रेंडल किस, कुछ ऐसा बोलते हैं इसको। अगला देखिए हमारे पास क्या है, discharge through a trapezoidal channel is maximum. Discharge जो होता है हमारे पास ट्रेपेजोइडल चैनल जो होता है वो मैक्सिमम होता है, कौन सी कंडीशन में मैक्सिमम होता है हमें ये बताना है। तो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे सी आंसर हो जाएगा। Sloping side is equal to the half of the width of at the top, option C हमारा आंसर हो जाएगा। उस पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, hydraulic mean depth is also known as, hydraulic mean depth जो होती है वो किसके बराबर होती है, तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, तो हाइड्रोलिक रेडियस, ऑप्शन ए। अब ये जो क्वेश्चन है ये तीन बार पूछा गया था, एक तो इस, इस तरीके से पूछा गया था वहाँ पर, तो इसका आंसर बी आंसर है 45 डिग्री। दो और क्वेश्चन है उनके आंसर भी यही है, लेकिन क्वेश्चन पूछने का तरीका देखिए कुछ अलग है, डिफरेंट है। तो 45 हमारा इसमें भी आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो भी सेम वैसा ही पूछा गया था, तो यहाँ पर भी देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज किया इन लोगों ने, most economic triangular channel section the angle of sloping side, तो इसका भी 45 ही होता है। ट्रायंगुलर सभी में सेम आएगा एक मोस्ट इकोनॉमिक, लेकिन थोड़ा बहुत क्वेश्चन उन्होंने चेंज किया होता है, तो आपका आंसर जो होता है वही होता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा कुछ प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखिए, the flow in channel is considered to be transitional state if the Reynold number is. Open channel की बात हो रही है यहाँ पे, तो रेनॉल्ड नंबर क्या होगा ट्रांजिशनल स्टेट के लिए, तो 500 और 2000 के बीच में जो होता है उसको हम ट्रांजिशनल बोलते हैं। ऑप्शन बी हमारा आंसर होगा। अ, तो आपको अगर, अ, पीडीएफ, पीडीएफ तो नहीं मिलेगी वैसे, क्योंकि पीडीएफ में बहुत ही टाइम लगता है। पहले सबसे पहले आप गूगल ड्राइव में सेव करो, उसके बाद उसका लिंक लो, फिर उसको वेबसाइट में कैसे पब्लिश करना, वो थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो ऐसा हम कर, कर सकते हैं कि इसको सिंपली कॉपी कर कर अपनी वेबसाइट पर पेस्ट कर सकते हैं, जिसको मॉक टेस्ट लगाना हो वो लगा सकता है वहाँ पर जाकर। हो सकता है कि कुछ दिनों में हम एक आपके लिए पूरा ही, अ, Civil Engineering के जितने भी सब्जेक्ट होते हैं चैप्टर वाइज उसकी एक लिस्ट बनाएंगे, वहाँ पर, वहाँ पर आपको आप लगा सकते हैं, एक किताब की तरह पढ़ सकते हैं, वहाँ पर आपको ऐसी थोड़ी बहुत वो मिल सकती है, सुविधा जो है वो मिल सकती है। नेक्स्ट देखिए, in most efficient rectangular channel section hydraulic radius जो होता है वो किसके बराबर होता है, वो किसके बराबर होता है, तो वो होता है हमारे पास सी के बराबर, half of depth of flow, half of depth of flow C हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, hydraulic jump occur when the flow changes from. Hydraulic jump जो होता है आपका, आपको कहाँ देखने को मिलता है, वो चेंज होता है कहाँ से कहाँ तक, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा दिए तो आपका फायदा ही फायदा है। तो वो super critical to sub critical में चेंज होता है। हाइड्रोलिक जंप इंश्योर, क्या इंश्योर करता है हाइड्रोलिक जंप जो होता है, तो ये changes of super critical to sub critical, यही इंश्योर करता है। अगला देखिए, from the hydraulically efficient rectangular section the ratio of width to normal depth is, normal depth क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का, तो 2 हमारा आंसर रहता है, D answer. The mean velocity in open channel can be estimated from the known velocity at the free surface it is apex equal to, उसका जो अपेक्स होता है वो किसके बराबर होता है, तो इसका इफेक्ट जो होता है वो ए ऑप्शन के बराबर होता है, ये फिक्स वैल्यू है, आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा था, critical depth in a channel carrying a fix discharge is a function of. तो ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, हमें वीडियो जल्दी जल्दी बनानी पड़ रही है क्योंकि यहाँ पे हमें भी अच्छा नहीं लग रहा कि थोड़ी पीडीएफ आपको अच्छी नहीं बन, बनी, बनाई है हमने, तो इसलिए थोड़ी दिक्कत आपको देखने को मिल रही होगी। नेक्स्ट देखिए, flow can be more or less uniform in which of the following section characteristics. तो वो किसमें होता है, वाइड ऑप्शन हमारा डी होना था, यहाँ पे दिया ही नहीं है, ये नीचे वाला दिया है वाइड रेक्टेंगुलर चैनल। तो देखिए यहाँ पे आंसर नीचे रह गया, क्वेश्चन ऊपर रह गया, आंसर नीचे आ गया, तो थोड़ी बहुत दिक्कत आपको देखने को मिल रही है। अब देखिए in hydraulic jump the flow condition is, hydraulic jump में फ्लो कंडीशन जो होती है वो बहुत ही तीव्र होती है, बहुत ही तीव्र होती है, रैपिड होती है, बी हमारा आंसर हो जाएगा। उसके बाद नंबर नेक्स्ट देखिए, डिमेंशनलेस नंबर कौन सा होता है इनमें से, डिमेंशनलेस नंबर जो होता है वो कौन सा होता है, वो पाइप फ्रिक्शन फैक्टर जो होता है वही होता है, बाकी सभी के जो डिमेंशन होती है वो होती है। अब नेक्स्ट देखिए, from the most economical trapezoidal section जो होता है वो कौन सा होता है, मोस्ट इकोनॉमिकल जो ट्रेपेजॉइडल सेक्शन होता है वो क्या होता है, तो हमारा सी आंसर हो जाएगा इसमें। हाइड्रोलिक मीन रेडियस जो होता है वो हाफ होता है डेप्थ ऑफ फ्लो के। अगला देखिए, in the graphically method of obtaining the flow net if the lowest flow line conform to the bottom boundary condition the flow net is, flow net जो होता है वो क्या होता है, तो यहाँ पर क्वेश्चन में ही हमारा आंसर है कि ये बिल्कुल सही बोल रहा है, तो इज करेक्ट, बिल्कुल सही है कि बिल्कुल सही बोल रहा है। नेक्स्ट देखिए, तो मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन जो होता है रेक्टेंगुलर चैनल का one which has hydraulic mean depth जो होती है या फिर हाइड्रोलिक रेडियस जो होता है वो किसके बराबर होता है, तो वो होता है half the depth, option A हमारा आंसर हो जाएगा। मोस्ट कॉमन डिवाइस जो होता है जो कि डिस्चार्ज को मेजर करता है थ्रू चैनल के थ्रू, तो वो कौन सा होता है, चैनल के थ्रू वेंचुरी मीटर ही करता है। ये दोबारा से क्वेश्चन रिपीट हुआ है लेकिन कोई बात नहीं, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, तो मीनिंग फार्मूला जो होता है वो किसके लिए यूज किया जाता है, मीनिंग फार्मूला जो होता है फ्लो इन ओपन चैनल में हम इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, most economical circular gives this maximum discharge while, most economical circular channel जो होता है वो हमें क्या देता है, मैक्सिमम डिस्चार्ज देता है, वाइल कब देता है, तो जब उसका फ्लो डेप्थ जो होता है वो बराबर होता है, इक्वल होता है जीरो पॉइंट पचास पचानवे डायमीटर से। अब नेक्स्ट देखिए, the most efficient channel section जो होता है वो कौन सा होता है, सर्कुलर ही होता है। अगला क्या बोल रहा है, हाइड्रोलिकली द इकोनॉमिक सेक्शन जो होता है ड्रेन फॉर लार्ज फ्लो के लिए वो सर्कुलर ही होता है, ड्रेन फॉर लार्ज फ्लो के लिए तो वो हमारे पास सर्कुलर ही इकोनॉमिक सेक्शन होता है। अगला देखिए, टर्म अल्टरनेटिव डेप्थ जो होती है ओपन चैनल फ्लो में वो किसको रेफर करती है, किसको रेफर करती है, तो वो रेफर करती है depth having same specific energy for a given discharge के लिए, इसको ऊपर रेफर रेफर करती है। अगला देखिए, channel is said to be scouring, channel जो होता है उसको हम निघर्षण कहते हैं जब क्या होता है, जब उसकी क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो जो होता है वो एक होती है तब हम उसको स्कोरिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which type of meters use for measuring hydraulic jump. Hydraulic jump के लिए हम क्रिटिकल डेप्थ मीटर जो होता है उसको यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, in which of the following specific energy is the total energy measure with respect to the stratum passing through the bottom of channel. Bottom of channel के लिए, तो बॉटम ऑफ चैनल के लिए हम किसको यूज करते हैं, तो ओपन चैनल को ही हम उसमें यूज करते हैं। ऑप्शन हमारा ए आंसर हो जाएगा, ओपन चैनल। अगला क्वेश्चन देखिए, the discharge corresponding to critical depth is maximum in which of the following channel. कौन से चैनल में, तो वो ओपन चैनल में ही डिस्चार्ज जो होता है क्रिटिकल डेप्थ से कॉरस्पॉन्डिंग होता है, मैक्सिमम होता है, ओपन चैनल में ही होता है। नेक्स्ट देखिए, the breadth is two times the depth in case of channel of rectangular section, then under this condition how will be the discharge through the channel. Discharge जो होता है चैनल के थ्रू वो क्या होता है, तो वो मैक्सिमम होता है, मैक्सिमम ऑप्शन यहाँ पे बी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in most of the economical rectangular section of a channel depth is kept half to which of the following. Most economical rectangular section जो होता है चैनल का, इसमें हम डेप्थ जो होती है आधी रखते हैं, इनमें से किसकी, इनमें से किसकी हम डेप्थ जो होती है वो आधी रखते हैं, तो वो हम रखते हैं हाइड्रोलिक रेडियस जो होती है उसकी। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the velocity of flow at all points. Velocity जो होती है ऑल पॉइंट्स की फ्लो के लिए in the cross section of channel is, तो वो क्या होती है, सेम होती है वेलोसिटी जो होती है फ्लो की एट ऑल पॉइंट्स पर चैनल के क्रॉस सेक्शन में। अगला देखिए, in high cost land a line canal of limited capacity may have a section of which of the following shape. कौन सी शेप का होता है, तो वो क्रिप शेप का होता है, क्रिप शेप का हमारा सेक्शन जो होता है उसमें होता है, जिसको हम नांद आकार बोल सकते हैं। ओपन चैनल फ्लो में क्या होता है, ओपन चैनल फ्लो जो होता है इसमें, तो ओपन चैनल फ्लो जो होता है इसमें ये होता है कि हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन जो होती है वो कोइंसाइड करती है फ्री सरफेस के। नेक्स्ट देखिए, depth of flow at which specific energy is maximum is called, minimum is called, sorry minimum is called, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम क्रिटिकल डेप्थ बोलते हैं। ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे देखिए, लेबोरेटरी के बारे में है, channel is carrying sub critical normal flow, what should be done to produce super critical normal flow without changing the discharge, without changing the discharge. तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ये करना पड़ेगा कि channel weld should be made steep. Next देखिए, what is the ratio of area flow and water perimeter, उसको हाइड्रोलिक रेडियस हम बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, Lacey's concept of design of canal is based on the, किस पर बेस्ड होती है ये, अनलाइन कैनाल जो होती है उस पर बेस्ड होती है, अनलाइन कैनाल जो होती है इस पर बेस्ड होती है। अगला लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, वीडियो हमने जल्दी जल्दी में बनाया है क्योंकि हमें भी अच्छा नहीं लग रहा था कि वीडियो, लेकिन आपको वीडियो देनी ही थी इसलिए हमें जल्दी जल्दी में वीडियो बनानी पड़ी। In defining the Froude number applicable to channel of any shape, length parameter जो होता है वो यूज होता है, किसके लिए यूज होता है, तो लेंथ पैरामीटर जो होता है हाइड्रोलिक रेडियस के लिए यूज होता है। तो फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट जरूर कीजिए। वैसे उतनी अच्छी तो नहीं बनी आज की वीडियो, लेकिन फिर भी वीडियो प्रोवाइड करना जरूरी था क्योंकि बहुत ही स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर जल्दी जल्दी से वीडियो को प्रोवाइड कीजिए, हमारा एग्जाम आने वाला है, तो हमारा भी थोड़ा सा फर्ज बनता है कि हमने आपको पढ़ाने का थोड़ा जिम्मा लिया है तो जल्दी जल्दी वीडियो प्रोवाइड कर सके। आपको क्वेश्चन ही देखने हैं, उसके आंसर देखने हैं, आप वीडियो को पॉज करके खुद भी अंडरस्टैंड क्वेश्चन कर सकते हैं कि हाँ क्वेश्चन ये बोल रहा है तो इसका आंसर ये होगा। तो मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।